नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज तीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये घर पर है, कुछ छोटा मोटा कार्य करके गुजर बसर कर रहे हैं और ये दो साल से समस्याएँ आई हैं। उसके पहले करोड़ों कमाया, बहुत पैसा आया जिंदगी पर, करोड़ों आया, मतलब हर तरह की सुख सुविधा इनको रही उसके पहले, लेकिन उसके बाद अचानक जिंदगी पर परिवर्तन आ गया। महज इक्कीस बाईस वर्ष की आयु से इंडिपेंडेंट हो गए थे, करोड़ों देख लिया आपने लाइफ में और आज जीरो पर आ गए। ऐसा क्यों हुआ? और इल्ज़ाम भी लगा, समस्याएँ भी आई और आज के समय में डिप्रेशन में है। तो क्या आगे ज़िंदगी अच्छी हो सकती है? क्या आगे ज़िंदगी पर सुधार हो सकता है? जिस प्रकार की कामयाबी ये पहले देख रहे थे, क्या उस प्रकार की कामयाबी ये आगे देख सकते हैं? तो आप बिल्कुल चिंता ना करें। तो आज की वीडियो से ना पहले हम देखेंगे कि आखिर इनके साथ ऐसा क्यों हुआ, तो आप लोग कम से कम सतर्क हो जाएँ कि आपके साथ ऐसा ना हो। तो सबसे पहले हम विचार करते हैं नेगेटिव चीज़ पर। तो नेगेटिविटी क्या है? नेगेटिव चीज़ में ना मुझे दो चीज़ दिखी जो कि बहुत ज़्यादा दुखदाई होती है किसी भी व्यक्ति के हथेली पर और किसी भी व्यक्ति की ज़िंदगी पर। एक देखो आपका ये मोल, सूर्य पर मोल, दूसरा आपका शुक्र पर मोल। दोनों ही मानहानि कराता है, दोनों ही इल्ज़ाम लगाता है, दोनों ही केस में लाइफ में प्रॉब्लम्स बने रहते हैं। सूर्य का मोल ऐसे व्यक्ति अपनी ज़िंदगी को खुद से डिस्ट्रॉय कर देते हैं और शुक्र का मोल ऐसे व्यक्ति की शादी के लाइफ में प्रॉब्लम्स, पारिवारिक तनाव, इल्ज़ाम लगना, इन सब प्रकार की समस्याओं को शुक्र का मोल दर्शाता है। तो ये दोनों मोल ताकतवर नेगेटिव इंपैक्ट इस जातक की ज़िंदगी पर डालता है, ताकतवर नेगेटिव इंपैक्ट, और इसका यथाशीघ्र इसका उपाय कर लेना चाहिए। और मूल समस्याएँ आपकी ज़िंदगी पर इसी वजह से आई है, मूल समस्याएँ आपकी ज़िंदगी पर यही रीज़न है आने का। और दूसरा, अगर आप ठीक से देखेंगे नेगेटिविटी, तो यहाँ पर ये देखो एक सूर्य रेखा ऐसे जा रही है और ये कुछ डिस्ट्रैक्शंस, ये दो डिस्ट्रैक्शंस, और सूर्य रेखा बहुत बली नहीं है। मैं आपको प्रायः कहता हूँ कि अगर आपके हाथ पर सूर्य रेखा बली ना है तो इसका मतलब आपके लाइफ में कोई भी सर्टन इनकम नहीं है, इसका मतलब लाइफ में आपका कोई भी एम नहीं है। ये डिप्रेशन में काफ़ी ड्रिंक व्रिंक किए, काफ़ी बिगड़ गए थे, काफ़ी गलत आदतों को इन्होंने पकड़ लिया था। चूंकि ये दर्शा रहा है मोल, ऐसे व्यक्ति खुद से अपनी ज़िंदगी को डिस्ट्रॉय करते हैं। तो वीडियो इसलिए भी महत्वपूर्ण है, अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर सूर्य पर्वत के आसपास, ये सूर्य का क्षेत्र है, मोल दिख जाए, शुक्र के क्षेत्र के आसपास मोल दिख जाए, तो आप एक एस्ट्रोलॉजर के पास जाइए। अपनी ज़िंदगी बर्बाद करने से पहले अगर कुछ उपाय कर पाओ तो कर लो, ताकि आप कम से कम कुछ गलत आदतों से बचे रहेंगे और आपका पैसा बर्बाद नहीं होगा।
और अभी ये सूर्य रेखा ऐसा क्यों हुआ, अगर आप ठीक से फील करेंगे तो मैं एक चीज आपको दिखाता हूं। ये देखो, एकदम ध्यान से देखना, कंसेप्ट को समझना। अब इनके 22 साल के बाद ना इनके पास बहुत पैसे आए, तो यहां पर से देखो इनकी सूर्य रेखा की बनावट ये है, कंप्लीट ये है। और जब से ये मोल बना, ये 2-3 साल से बना है दोनों मोल, इसने इनकी जिंदगी को तबाह करना शुरू हुआ और इन्होंने काम छोड़ दिया, काम छूट गया, इल्जाम लग गया। बड़े ईमानदारी पूर्वक काम करने के बाद भी जिंदगी पर प्रॉब्लम्स आई क्योंकि दिक्कतें बन गई थी। अब उसके बाद ये रेखा जो सूर्य रेखा मैंने ड्रॉ किया, ये धूमिल होता हुआ नजर आ रहा होगा। अभी आपको एकदम बहुत धूमिल अवस्था में दिख रहा होगा। उसके बाद ये कुछ डिस्ट्रैक्शंस की लाई, काम करने की इच्छा ही नहीं करेगी, काम करने का दिल ही नहीं करेगा। तो देखो कैसे समय बदलता है और कैसे रेखाओं की बनावट में परिवर्तन आता है। ये एक एक्सपीरियंस एस्ट्रोलॉजर ही आपको बता सकता है, ये एक एक्सपीरियंस्ड palmist ही आपको बता सकता है। मतलब आपके पहले पास पैसा था, आपने जब से आ, इस नेगेटिव इंपैक्ट को झेला तब से ये सूर्य रेखा एकदम लाइट होते चली गई। आपके पास पैसा नहीं है, आज काम नहीं है, आज उस हिसाब से इनकम नहीं है जो 3 साल 4 साल पहले आप कर पा रहे थे। अब बात करते हैं गुरुजी, चलो ये तो हो गई नेगेटिविटी समझ में भी आ गई, अब बात करते हैं आखिर इसका निवारण क्या हो, आखिर इसका निवारण क्या हो। तो जब भी हाथ पर मोल दिखता है तो कुंडली में सूर्य की स्थिति को देखते हैं, आखिर क्या इंपैक्ट पड़ा इस 2 साल में आपके सूर्य पर, किस प्रकार का इंपैक्ट, किस प्रकार के पाप ग्रहों का इंपैक्ट पड़ा जो कि आपकी जिंदगी पर यह समस्याएं आई। क्योंकि सूर्य रेखा अगर समस्याजनक होती तो पहले भी होती, सूर्य पर अगर समस्याजनक बात होती तो वह पहले भी होती, 22 वर्ष के बाद आपको तरक्की नहीं मिल गई होती। मतलब कुछ 2-3 साल का इंपैक्ट है, कुछ 2-3 वर्षों का इंपैक्ट पड़ा है आपकी जिंदगी पर, जिसकी वजह से आपकी जिंदगी में तबाही आ गया। तो अब इसको ठीक करने के लिए मुझे कुंडली का अध्ययन करना होगा। और अगर किसी व्यक्ति के पास कुंडली नहीं है तो फिर भगवान भरोसे समझ लो आप, फिर आप एक जनरल उपाय ही कर पाओगे। अगर आपके पास कुंडली है तो आप भाग्यशाली है, अगर यह स्थिति आपके हाथ पर अवस्थित है तो पहली चीज। अब दूसरी बात, अब इसके लिए क्या उपाय करें? हाथ के हिसाब से अगर मैं बात करूं, क्योंकि ये पामिस्ट्री का चैनल है तो हम पामिस्ट्री के हिसाब से उपाय की बात करें तो क्या उपाय हो सकता है? तो सूर्य रेखा धूमिल हो रही है, मतलब सूर्य पर किसी ग्रहों का इंपैक्ट पड़ रहा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं सूर्य उस पाप ग्रह से दृष्टिगत संबंध में है और कहीं ना कहीं कमजोर हो रहा है। तो सूर्य को स्ट्रांग करने के लिए, उसको बल देने के लिए, सूर्य तो हमेशा स्ट्रांग है, आपके सेंस में वो कमजोर हो रहा है। तो ईश्वर की आराधना करने से ना उनका ध्यान आपके तरफ पड़ता है और आपके द्वारा जो खराब कर्म है या आपके ऊपर जो काले बादल मंडरा गए हैं ना, तो सूर्य अपनी रोशनी तेज करके उसको जला देता है। तो सूर्य की आराधना करना आप शुरू कर दो पहला। अब आराधना कैसे करोगे? सबसे बढ़िया उपाय, रोजाना उठ के सूर्य को जल दो। इससे बढ़िया सूर्य की आराधना का कोई भी उपाय नहीं है, कोई भी रेमेडी नहीं है। तो इसमें क्या होगा ना, सूर्य की कृपा बनेगी और जितने नेगेटिविटी है ना उसको खत्म करेगा ये। और बाकी कुछ और भी एडिशनल उपाय हैं जो मैं आपको दूंगा, ये एक जनरल उपाय बता रहा हूँ। और मोल का सबसे सटीक उपाय है महादेव को जल चढ़ाना, इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं हो सकता। बाकी कुछ उपाय और भी सजेस्ट होगा कुंडली देखने के बाद। तो ये कार्य कर लो आप, आपकी ज़िंदगी पर जो समस्याओं के योग दिख रहे हैं वो खत्म होते हुए नजर आएंगे।
चलो जी, ये तो होगी नेगेटिव बात। अब नेगेटिव चीज़ देख ही रहे हैं तो आगे और भी देख लेते हैं। नेगेटिविटी में तीसरे साल के आसपास राहु रेखा थी, लेकिन ये एक साल की ही अवधि वाला था। आप तीन साल से परेशान हैं तो वो समस्या मैं दिखा ही रहा हूँ। उसके बाद नेगेटिविटी में बताऊँ तो जुपिटर थोड़ा सा दबाव, ये भी थोड़ा स्ट्रगल बताता है, लेकिन वैसे भी कोई खास दबाव नहीं थी, ऐसा भी कोई खास नहीं था। चलो जी, ये तो हो गई पॉजिटिव और नेगेटिव। अब नेगेटिविटी में आप देखो बुद्ध रेखा भी विजिबल नहीं है, पैसा नहीं है तो बुद्ध रेखा विजिबल कहाँ से होगा? पैसा आएगा तो फिर विजिबल हो जाएगा, बनावट है तो बहुत ही अच्छी बात है। अब बात करते हैं पॉजिटिव चीज़ की तरफ। क्या इस हाथ पर कुछ भी पॉजिटिव नहीं है? सब चीज़ नेगेटिव है? अरे मेरे भाई साहब, आपने ही पैसा कमाए हैं, आप आगे भी पैसा कमा सकते हैं, मतलब आपके हाथ पर योग होगा तभी आपने पैसे कमाए होंगे। अब वो योग मैं दिखा दूं आपको, एक खतरनाक रूप से दिखने वाली भाग्य रेखा, बहुत जबरदस्त भाग्य रेखा, कमाल की भाग्य रेखा यहाँ से चल रही है, बहुत जबरदस्त, और आगे भी बढ़ रही है। शुरुआती दौर से वैसे कोई खास नहीं थी, लेकिन एक समय के बाद बहुत बेहतर है। और ये भाग्य रेखा में कोई रुकावट नहीं है, मिस्टीरियस क्रॉस जैसी आकृति है। छत्तीस वर्ष के बाद जिंदगी तो ऐसे परिवर्तन में आना है। और आगे ये देखो भाग्य रेखा जिंदगी का लास्ट तक बृहस्पति क्षेत्र पर जा रहा है, यहाँ भी जा रहा है। करोड़ों देने वाला भाग्य रेखा है, करोड़ों देने वाला मिस्टीरियस क्रॉस है आपके हाथ पर, बहुत पैसा देता है। एक समय के बाद जीवन पर प्रगति की रेखा है। आज जो व्यक्ति आपको देख के हंस रहे हैं, ये सोच रहे हैं कि ये तो बिगड़ गया, ये कुछ भी नहीं कर पाएगा, तो उस व्यक्ति के सर मुंह पर बहुत बड़ा तमाशा लगने वाला है आपकी कामयाबी के बाद, क्योंकि आप किसी को डांट के, फटकार के, मार के नहीं सिखा सकते। अगर कोई व्यक्ति आपसे जल रहा है तो आप को जलाने से वो व्यक्ति भय खाता है, जलाने से वो व्यक्ति के ऊपर इंपैक्ट पड़ेगा। अगर कोई व्यक्ति आपके बारे में कह रहा है कि तुम कुछ नहीं कर पाओगे और आपने बहुत कुछ करके दिखा दिया, तो वो व्यक्ति के लिए सबसे बड़ा मार है, वो व्यक्ति के लिए सबसे बड़ा दुख का कारण बन जाएगा। तो आज के समय में जो आप क्रिटिसाइज कर रहे हैं, कल के समय में आपको देख के प्राउड करेंगे, ये मेरी गारंटी है। बस आपको अपने इंद्रियों पर नियंत्रण रखना है, बाकी कुछ उपाय दूंगा वो कर लेना है, और नियमित रूप से रोजाना सूर्य को जल देना है, ईश्वर की आराधना करनी है, मांस और मंदिरा से दूर रहना है। चलो जी, ये तो हो गई पॉजिटिव बात। पॉजिटिव बात में और भी चीज़ें हैं। जुपिटर पर आपके स्क्वायर है, बत्तीस वर्ष के बाद अच्छा परिवर्तन आप महसूस करने वाले हैं। प्लैनेट्स काफ़ी अच्छे कंडीशंस में है, तो ये एक प्रकार की राज्यकारक अवस्था है। कंफर्टेबल लाइफ रहती है, कंफर्टेबिलिटी में कोई भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं रहती है। चलो जी, ये तो हो गई बात। लाख दिक्कत है फिर भी कहीं ना कहीं से धन की आगमन बड़ी अच्छी रहती है। अब बात करते हैं क्वेश्चंस पर। तो मैं खुद कह रहा हूं कि छत्तीस वर्ष के बाद अच्छा समय है, जीवन रेखा से अध्ययन कर देता हूं, अब बेहतर समझ पाएंगे, आपके सवालों के उत्तर आपको मिल जाएंगे। इंडिपेंडेंट हो गए महज आप चौदह पंद्रह वर्ष की आयु से, एक प्रगति के योग आपके सोलह वर्ष के आसपास था, उसके बाद हल्की फुल्की दिक्कत थी। सामान्य परिवार से होता है, ट्रायंगल्स था, तो इच्छा पूर्ति हो रही थी, आपके ज़िंदगी पर धन की पूर्ति हो रही थी, लेकिन फिर भी सामान्य परिवार होता है। ज़िंदगी ठीक चली, एक बीसवें वर्ष में तरक्की के योग बने थे, फिर एक बाईस में दिक्कत, बाईस के बाद बढ़िया पैसा कमाया है, बढ़िया पैसा तरक्की चल रही है आपकी। बाईस से लेकर कंटिन्यू आपके अट्ठाईस उनतीस तक, तीस इकतीस तक, तीस इकतीस में एक राहु रेखा है जो कि बड़ी ताकतवर मानी जाएगी, बड़ी ताकतवर राहु रेखा है, बिल्कुल सामान्य नहीं मानी जाएगी।
तो ये तो हो गई बात। लेकिन बत्तीसवें वर्ष से ना चीज़ें बड़ी बड़ी अच्छी हैं, बड़ी ज़बरदस्त है, ना कि तो बात ही नहीं है। उसके बाद फिर देख लो एक आपके लगभग चौंतीसवें वर्ष में तरक्की, फिर एक बढ़िया तरक्की छत्तीस में, फिर एक उनचालीस में, फिर एक लगभग बयालीस में, फिर एक लगभग आपके छियालीस में, एक बड़ी यात्रा के योग है ट्रायंगल्स के साथ। छियालीस से छप्पन तक बहुत बढ़िया, छप्पन के बाद भी जीवन रेखा बहुत ज़बरदस्त, एक तरक्की के योग लगभग आपके चौहत्तर में है, फिर एक आपके छिहत्तर में, उसके बाद भी जीवन रेखा बढ़िया है। तो कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लास्ट समय में यात्रा के भी योग परस्पर बने हुए, ये सब यात्रा के योग है। तो पॉजिटिविटी तो हाथ पर है ही, ना कि तो बात ही नहीं है, ज़बरदस्त पॉजिटिविटी है। आगे ज़िंदगी पर आपने पैसा कमाया और आगे पैसा कमाएंगे। बत्तीस वर्ष से आपकी ज़िंदगी में आपको सुधार देखने को मिलेगा, आपको सुधार आप महसूस करेंगे। चलो जी, ये तो हो गई बात। अब बात करते हैं आपके हथेली के जनरल अध्ययन की तरफ। बड़ा अच्छा जीवन रेखा है, साफ सुथरा हथेली है, ज़्यादा रेखा ही नहीं है। अब ये देख लो, यहाँ पर से आ गया स्क्वायर स्पा, मध्य में इसका सफलता को पाते हैं। प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में, राज्यों कारक अवस्था है, कंफर्टेबल लाइफ रहती है, कंफर्टेबिलिटी में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती है। गुलाबी धन को अट्रैक्ट करती है, एक ज़बरदस्त थंब है। थोड़ा अंदर से भी आप घबराते हैं, कमज़ोर हो चुके हैं, ये आकृति जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइफ है, बहुत महत्वाकांक्षी है। ट्रायंगल्स है जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है, ये भी त्रिभुज है। बाकी एक ज़बरदस्त थंब है, व्यक्तित्व बहुत शानदार होता है, झुकने वाली पर्सनैलिटी बिल्कुल नहीं है। समझदारी का लूप काफ़ी अच्छी, बहुत समझदार है। फिंगर पर खड़ी रेखा इंडिकेट करे दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं, दिल में कोई किंतु परंतु नहीं है। थोड़े इंट्रोवर्ट हैं, सबसे घुलते मिलते नहीं हैं, अपने हिसाब से चलते हैं, गम भी अपने अंदर ही रखते हैं, वो मत रखा करो। बुद्ध फिंगर बड़ा है तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज प्रबल। सूर्य फिंगर अच्छा है, काफ़ी हिम्मती है। फर्स्ट फैलेंज सबका बढ़िया है, सक्सेस तो करोगे ही करोगे। सैटर्न फिंगर लंबी है, काफ़ी मेहनती है, अटेंड करे, अच्छी धार्मिक आस्था है और कहीं ना कहीं इंसान में लीडरशिप क्वालिटी भी बड़ी ज़बरदस्त है। इसके बाद देखा जाए तो एक ज़बरदस्त आपका बृहस्पति, यहाँ से दबाव है, लेकिन बत्तीस वर्ष के बाद अच्छा ज़िंदगी रहेगा। बृहस्पति ठीक है, सामान्य रूप से बढ़िया है। ये कुछ आपके परोपकारी रेखाएं हैं, दूसरे के लिए करना चाहते हैं। ज़बरदस्त मस्तिष्क रेखा दिमाग के बहुत तेज़ है। ट्रायंगल्स है जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है, एक गजब का मिस्टीरियस क्रॉस। छत्तीस वर्ष के बाद तो बहुत बड़ा परिवर्तन, बहुत बड़ा। ये तो बचपन का था, एक कुछ हो गया, स्किन डिजीजेस होगा, ये रेखाओं का कोई बनावट नहीं है। बाकी हृदय रेखा आपकी बहुत शानदार है, ये देख लो इमोशनल टच है, आप काफ़ी इमोशनल है। बाकी विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाला है, थोड़ा इरिटेशंस के योग भी बने हुए हैं, थोड़ा इरिटेट जल्दी होते हैं। बाकी बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिमाग से बहुत तंदुरुस्त है। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती है। सरकारी क्षेत्र से धन लाभ की भी रेखा है और दो दो ब्रांचेस के साथ है। आगे पैसा तो कमाना है, बहुत कमाना है। ये देख लो लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत कमाल, यहाँ पर से एक त्रिभुज जैसी आकृति है, लेकिन सूर्य रेखा बहुत सेटिस्फैक्ट्री नहीं है। अगर ये बनेगी तो बेहतर रहेगा, उपाय करो। ये भी एक त्रिभुज बन रहा है, बना नहीं है फिलहाल। यहाँ पर से भी एक त्रिभुज बन रहा है, फिलहाल इसमें स्ट्रेंथ नहीं आया है, सिर्फ इस क्रॉस में स्ट्रेंथ है। डिस्ट्रैक्शंस के योग थोड़ा डिस्ट्रैक्ट आप हो रहे हैं, डिस्ट्रैक्शंस थोड़ी दिख रही है मुझे। बाकी ये वीनुमा आकृति पैतृक संपत्ति का मध्यम स्तरीय साथ मिल जाता है। बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, आगे आप अपना एक अच्छा मुकाम हासिल जरूर कर लेंगे। सन्मान के लिए अच्छा बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं। तो थोड़े धोखे के योग बने थे, इंसान को थोड़ा धोखा मिलता है। बाकी दोनों मंगल प्रबलतम अवस्था में है, हाईली एनर्जेटिक है, पराक्रमी है, इस बात में कोई डाउट नहीं है, इस बात में बिल्कुल भी संदेह नहीं है। आपने अपने दम पर सब कुछ के आगे भी कर लेंगे, स्वास्थ्य ठीक रहता है।
चंद्रमा पर ये लाइन्स है, कुछ यात्रा के योग को बता रही थी। जिंदगी पर इस केस में कुछ यात्राएं होती हैं, ना कि तो बात ही नहीं है। ज़बरदस्त चंद्रमा है तो ये धनागमन को बताती है, जिंदगी पर धन आता ही आता है। इसके बाद देखा जाए तो एक फिशनुमा आकृति आकस्मिक धनलाभ को बताता है। ज़बरदस्त भाग्य रेखा तो ये मैं नहीं कहूँगा क्योंकि ये यहाँ तक थोड़ा सा धूमिल था छब्बीस में, तो ये लगभग चौबीस तक, हाँ बाईस तेईस तक धूमिल था। इसके बाद मनी ट्रायंगल जैसी आकृति बन रही है, ये क्लियर हो जाए तो बहुत बेहतर रहेगा, ये यहाँ से पूरा बनेगा। छब्बीस के बाद तो भाग्य रेखा बेहतर है, छत्तीस के बाद भी कमाल है, आगे भी बेमिसाल है, कोई दिक्कत नहीं है। ज़बरदस्त आपकी जीवन रेखा आयु दीर्घायु है, मंगल रेखा भी शानदार है। हाँ थोड़ा सा यहाँ पर से ना लग्जरी सुख के लाइन्स तो है, बाकी स्ट्रेस थोड़ा ले रहे हैं अभी आप, सामान्य रूप से लेते होंगे, चूंकि मंगल प्रबल है तो कुछ ही क्षण के लिए लेंगे। मंगल अंदर एक अंदर एक एनर्जी तो दे ही देता है ना आपके। उसके बाद देखा जाए तो मनी मैनेजमेंट प्रबल है, पैसा आता है, शादी के बाद की भाग्योदय होती है। शादी कब तक होगी ये मैं बता दूं, शादी के योग आपके एक लगभग धूमिल धूमिल रूप से छब्बीसवें सत्ताईसवें में थे, एक लगभग आपके बत्तीस तैंतीस साल के आसपास है। अब वही मान के चल लो आप बत्तीस तैंतीस। शुक्र बढ़िया है, शादी के बाद भाग्योदय होगी। हाँ, पारिवारिक स्ट्रेस रहता है, इस लाइन का यही मतलब है। बाकी फिर भी शुक्र ठीक है, पर्सनैलिटी अच्छी होती है, जिंदगी अच्छी बीतती है। तो हथेली पर तो चीज़ें बड़ी सेटिस्फैक्ट्री हैं, बस आपकी ज़िंदगी में आगे परिवर्तन भी आ जाएगा। तो ये था इनकी हथेली का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से हमें शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।